Hello everyone, very welcome to all of you. आज हम लोग एंडोक्राइन सिस्टम में या chemical coordination and integration में जो चैप्टर पढ़ रहे हैं उसमें हम लोग पढ़ने जा रहे हैं thyroid glands के hormone. तो पिछले lecture में हम लोगों ने thyroid glands को डिस्कस किया था, जिसमें हमने thyroid gland से सिक्रीट होने वाले थायरॉक्सिन hormone के बारे में डिस्कस किया था। हमने आपको बताया था कि जो thyroid gland होती है वो दो तरीके के hormone सिक्रीट करती है। एक होता है आयोडाइज्ड और दूसरा होता है नॉन आयोडाइज्ड, ठीक है ना। क्योंकि जो मैंने आपको बताया था आ, कि जो आयोडाइज्ड hormone होते हैं T three and T four, जिसमें आयोडीन होता है, जो आयोडीन के मिलने से बनता है, आ, मैंने पिछले lecture में डिस्कस किया था, उसको ज़रा देखिएगा आप लोग। तो वो क्या होते हैं, वो स्टेरॉइडल hormone होते हैं। लेकिन जो नॉन आयोडाइज्ड hormone होता है, जो पैराफॉलिकुलर सेल्स से सिक्रीट होता है, वो प्रोटीनीशियस होता है और उसका नाम है calcitonin. तो हमने बताया था आपको, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, अटेंशन प्लीज़। तो यहाँ पे मैंने आपको बताया था अगर हम एक thyroid gland का सेक्शन लेते हैं तो यहाँ पे क्या मिलते हैं, थायराइड फॉलिकल्स मिलते हैं। तो these are the thyroid follicles, okay. जो फॉलिकल्स होते हैं उनमें कुछ फॉलिकुलर सब्सटेंसेस भरे होते हैं, जिसको मैंने टीजीबी बताया था, थायरोग्लोब्यूलिन, ये एक ग्लाइकोप्रोटीन है, और यही आयोडीन से इसके टायरोजिन जो अमाइनो एसिड हैं वो आयोडीन से कंबाइंड करके टी वन टी टू ऐसे बनाते हैं, और फिर वही टी वन टी टू मिलके टी थ्री और टी फोर का फॉर्मेशन करते हैं, थायरॉक्सिन hormone. लेकिन इन थायराइड फॉलिकल्स के बीच में कुछ पैराफॉलिकुलर सेल्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। क्या है ये parafollicular cells? So these are the parafollicular cells, या फिर इसी को सी सेल्स कहते हैं। और ये कुछ hormones रिलीज करते हैं, और ये hormones कैसे होते हैं, नॉन आयोडाइज्ड हैं। This hormone is calcitonin. ये क्या है, calcitonin है, ठीक है। ये क्या है, calcitonin है, ओके। अब इस चीज़ को आप ये समझेंगे कि हमने बताया था कि थायराइड hormone के जो, thyroid gland के जो hormones होते हैं वो कैसे होते हैं, स्टेरॉइडल होते हैं, except the calcitonin, because calcitonin कैसे होते हैं, proteinaceous. So calcitonin hormones are of proteinaceous nature. अब हम calcitonin के फंक्शन को देखेंगे, लेकिन इससे पहले मैं आपको एक और चीज़ बता दूं कि जो calcitonin है, ओके, ध्यान से देखिएगा, मैंने आपको बताया था जो हमारा thyroid gland होता है वो ट्रैकिया के इधर साइड में होता है, दोनों तरफ होता है, ठीक है। तो ये जो ये thyroid gland है और ये जो कनेक्शन है इसको हम इस्थमस कहते हैं, ठीक है। ये बाइलोब्ड होता है और इसी के अंदर क्या प्रेजेंट होता है, this is the parathyroid gland, parathyroid, ठीक है ना। अब आपके पास पैराथायराइड कितने हैं, फोर हैं, टू पेयर्स इन जो भी है इन ईच लोब, हर एक लोब में कितने होते हैं, दो पेयर होते हैं।
ये बात मैंने आपको बताई थी, इसको ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा। अब एक चीज़ आप ये देखिए कि अब जो पैराथायराइड है, पैराथायराइड कुछ हॉर्मोन्स रिलीज करते हैं जिसको कहते हैं parathormone, ठीक है ना, parathormone या फिर पैराथायराइड hormone भी आप कह सकते हैं। ओके, अब मैं ये साथ में इसलिए बता रही हूँ कि जो पैराथायराइड hormone है ये भी प्रोटीनीशियस होते हैं। ये भी कैसे होते हैं? प्रोटीनीशियस होते हैं। जब मैं आपको प्रो, अ, हॉर्मोन्स के केमिकल नेचर के बारे में डिस्कस करी थी तो वहाँ पे मैंने बताया था। अब calcitonin और प्रोटीन parathormone मैं एक साथ इसलिए पढ़ाऊंगी कि जो calcitonin है ये thyroid gland से रिलीज होता है, जबकि parathormone parathyroid gland से रिलीज होता है, लेकिन दोनों, दोनों का फंक्शन एंटागोनिस्टिक है। एंटागोनिस्टिक का मतलब just opposite to each other, दोनों एक दूसरे के अपोजिट फंक्शन करते हैं और दोनों का फंक्शन क्या है, एक कैल्शियम लेवल को ब्लड में घटाता है और दूसरा कैल्शियम लेवल को ब्लड में बढ़ाता है। ठीक है, तो एक हाइपोकैल्शिमिक फैक्टर है और दूसरा है हाइपर कैल्शियमिक फैक्टर। अब एक चीज़ ये समझना है, हाई जो calcitonin है ये हाइपो है और parathormone क्या है, हाइपर है। किसके टर्म में? कैल्शियम का ब्लड में कंसंट्रेशन। ठीक है, ये ब्लड कैल्शियम लेवल को घटाता है और ये ब्लड कैल्शियम लेवल को बढ़ाता है। कैसे याद रखेंगे? पैरा में और हाइपर दोनों में आर आ रहा है ना और पी आ रहा है। हाइपर करने और, अ, जो हाइपर है उसमें आर आ रहा है और parathormone में भी आर आ रहा है। तो हाइपर जो है वो क-, कौन है? Parathormone है। अब बस इससे ही आप समझें हाइपर कैल्शियमिक फैक्टर कौन है, parathormone है, जबकि जो calcitonin है वो हाइपोकैल्शियमिक है। इनमें कहीं भी आर नहीं आ रहा है। तो मैं, अ, अब आपको दोनों का फंक्शन एक साथ कंपेयर करके पढ़ाऊंगी जिससे आप कंफ्यूज नहीं होना। तो देखिए दोनों क्या है, ध्यान से इस चीज़ को समझना है। अब मैं क्या, एक तरफ मैं calcitonin लिख रही हूँ, calcitonin अब आपको पता ही है ये कहाँ से रिलीज होता है, और दूसरा मैं parathormone लिख रही हूँ, parathormone या पैराथायराइड। <coughs> ये क्या है, हाइपोकैल्शिमिक फैक्टर है। This is the hypocalcaemic factor और ये क्या है, hypercalcaemic factor. Hypercalcaemic factor मतलब दोनों एक दूसरे के क्या हैं, एंटागोनिस्टिक हैं। That means कि it decreases blood calcium level. So we can say it decreases blood calcium level. और ये क्या करता है, it increases blood calcium level, ठीक है। अच्छा, ये ब्लड कैल्शियम लेवल को कैसे कैसे डिक्रीज कर सकता है, इसको हम लोग एक एक करके देखेंगे। अच्छा ये बताइए ब्लड कैल्शियम लेवल कैसे डिक्रीज हो, हो, होगा? ब्लड कैल्शियम लेवल डिक्रीज होगा कि अगर ये इंटेस्टाइन से कैल्शियम को कम एब्जॉर्ब करे तो रिड्यूसेस, ठीक है, reduces absorption of calcium from gut, मतलब गट से ये क्या करता है, कैल्शियम को के एब्जॉर्प्शन को रिड्यूस करता है, तभी तो ब्लड में कम जाएगा। मतलब ये क्या करता है, गट से कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन को रिड्यूस करे। दूसरी चीज ये, अच्छा ये क्या करेगा, ये क्या करेगा, promotes absorption, induces, we can say it induces. अब मैं फुल पूरा नहीं लिखने जा रही हूँ, तो ये इंड्यूस करता है किससे, इंटेस्टाइन से कैल <coughs> इंटेस्टाइन से कैल्शियम लेवल को क्या करता है, कैल्शियम आयन के वी कैन से एब्जॉर्प्शन को प्रमोट करता है। It actually promotes the absorption of और actually induces the absorption of calcium from the intestine, तभी तो ब्लड में आएगा ना, तो ब्लड कैल्शियम लेवल इंक्रीज हो जाएगा। अच्छा चलिए, ये दूसरा काम क्या करेगा, it reduces absorption of calcium from nephric filtrate, ठीक, क्योंकि नेफ्रिक फिल्ट्रेट से जो पीसीटी डीसीटी से कैल्शियम एब्जॉर्ब होता है वो भी तो ब्लड में आता है, तो ये क्या करता है, नेफ्रिक फिल्ट्रेट से भी कैल्शियम को क्या करेगा, एक्चुअली रीएब्जॉर्प्शन। यहाँ पे कैल्शियम क्योंकि इंटेस्टाइन में एब्जॉर्प्शन होता है और फिर नेफ्रिक फिल्ट्रेट से रीएब्जॉर्प्शन होता है ना, हम कहते हैं ना कि सेलेक्टिव रीएब्जॉर्प्शन। सेलेक्टिव रीएब्जॉर्प्शन का मतलब क्या हुआ कि वहाँ पे दोबारा से एब्जॉर्प्शन होता है, इसीलिए हम लोग उसको रीएब्जॉर्प्शन कहते हैं। तो it reduces reabsorption of calcium ion from nephric filtrate, और ये क्या करता है, नेफ्रिक फिल्ट्रेट से इसके, उसके, इसके रीएब्जॉर्प्शन को क्या करता है, इंड्यूस करता है, तभी तो ब्लड में बढ़ेगा। तीसरी चीज़ आप ये समझिएगा कि ये, ये यूरिन में कैल्शियम के एक्सक्रीशन को प्रमोट करता है, ताकि यूरिन से कैल्शियम ज़्यादा चला जाए, है ना। तो ये मैं ठीक है बस आपको समझा दे रही हूँ, बाकी आपको इसको बहुत ज़्यादा रटने की ज़रूरत नहीं है। ये यूरिन में कैल्शियम के एक्सक्रीशन को क्या करता है, इंड्यूस करता है, और ये यूरिन में कैल्शियम के एक्सक्रीशन को रिड्यूस करता है, तभी तो ब्लड में ज़्यादा होगा। एक फाइनल चीज़ मैं ये आपको बता दूँ कि ये ब्लड में कैल्शियम लेवल घटा रहा है, मतलब ये ब्लड से, ब्लड से कैल्शियम को के मूवमेंट को बोन में जाने के लिए प्रमोट करता है। तो वी कैन से कि ये क्या करता है, मिनरलाइजेशन को प्रमोट करता है, मिनरलाइजेशन ऑफ बोन। ध्यान समझना, ये क्या करता है, mineralisation of bone, mineralisation of bone. इसके कहने का, कहने का मतलब ये है कि ये किसको प्रमोट करता है, it actually promotes movement of calcium from blood to bone, blood to bone, मतलब ये ब्लड से कैल्शियम को बोन, मतलब बोन फॉर्मेशन की प्रोसेस को क्या करता है, ये प्रमोट करता है। तो अगर बोन फॉर्मेशन की प्रोसेस, अ, को प्रमोट करता है, इस एक्टिविटी को हम कहते हैं ऑस्टियोब्लास्टिक एक्टिविटी। क्या कहते हैं? ऑस्टियोब्लास्टिक एक्टिविटी। बात समझ में आ रही है? लेकिन ऑन द अदर हैंड ये क्या करता है, ये ब्लड में कैल्शियम बढ़ाना है तो ये बोन से कैल्शियम को ब्लड में मूव करवाता है, मतलब ये डीमिनरलाइजेशन करवाता है। ठीक है, तो ये क्या करता है, डीमिनरलाइजेशन, डीमिनरलाइजेशन ऑफ बोन। ठीक है, मतलब ये कैल्शियम को bone to blood, bone to blood. बात समझ में आ रही है मेरी? अब मतलब कहने का मतलब ये है कि अगर बोन से ब्लड में आएगा कैल्शियम तो ब्लड कैल्शियम लेवल इंक्रीज होएगा। ठीक है, और इस एक्टिविटी को हम कहते हैं, इस एक्टिविटी को हम कहते हैं ऑस्टियोक्लास्टिक एक्टिविटी, मतलब बोन रिजॉर्प्शन। डीमिनरलाइजेशन को हम लोग और क्या कहते हैं, बोन रिजॉर्प्शन, रिजॉर्प्शन। बात समझ में आ रही है? मतलब बोन में कैल्शियम का लेवल क्या होगा, बोन में कैल्शियम का लेवल घटेगा। बात समझ में आ रही है? और इससे एक डिसऑर्डर, अब ये चीज़ें तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होंगी। एक डिसऑर्डर होता है जिसको हम कहते हैं ऑस्टियो, ऑस्टियोपोरोसिस। ऑस्टियोपोरोसिस का मतलब क्या होता है, जिसमें बोन्स पोरस हो जाती हैं। क्या हो जाती हैं? बोन्स पोरस हो जाती हैं, बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर हो जाती हैं, क्योंकि वहाँ पे डीमिनरलाइजेशन। अब आप बताइए बोन पोरस क्यों होंगी? क्योंकि वहाँ पे क्या होगा, डीमिनरलाइजेशन होगा, और डीमिनरलाइजेशन होगा तो बोन्स में कैविटी बनना शुरू हो जाती है और बोन्स पोरस हो जाती हैं और ईजिली फ्रैक्चर हो जाती हैं। ठीक है, क्या होती हैं? ईजिली फ्रैक्चर हो जाती हैं। क्या हो सकता है ऑस्टियोपोरोसिस का रीज़न, क्या हो सकता है? Parathormone का हाइपर सिक्रेशन। मेरी बात को अच्छे से समझना है, क्योंकि parathormone ज़्यादा सिक्रेट होएगा तो ये बोन से कैल्शियम को ब्लड में भेजने लगेगा, तो भी होता है ऑस्टियोपोरोसिस। और calcitonin का कम सिक्रेशन होगा तो भी ऑस्टियोपोरोसिस होता है। ऑस्टियोपोरोसिस का मतलब क्या है, calcitonin कम सिक्रेट हो रहा है तो मिनरलाइजेशन कम होगा, और parathormone ज़्यादा सिक्रेट हो रहा है तो डीमिनरलाइजेशन, अ, ज़्यादा होगा। ठीक है, तो कहने का मतलब ये है कि ये दोनों एंटागोनिस्टिक हैं, मतलब ये दोनों साथ में मिलके कैल्शियम मेटाबॉलिज्म को प्रमोट करते हैं। तो इसका रीज़न बता दो मुझे, इसका रीज़न क्या है? Hyposecretion of, hyposecretion of calcitonin, ठीक है, hyposecretion of calcitonin and and hyper secretion of hyper secretion of parathormone PTH. बात समझ में आ गई यहाँ तक? ठीक है, तो this is all about the we can say calcitonin and parathormone. बात समझ में आ गई है ना? ओके, तो ये है हमारा कैल्शियम मेटाबॉलिज्म को प्रमोट करने वाले दो hormone. तो these are the antagonistic hormone, ठीक है ना। एंटागोनिस्टिक hormone का मतलब दोनों के फंक्शन एग्जैक्टली एक दूसरे के क्या हो, अपोजिट हो। सो लेट्स मूव अहेड। अब अगला जो हम लोग ग्लैंड पढ़ेंगे, अगला ग्लैंड हम लोग पढ़ेंगे उसके जैसा जैसे आप ऐसे हम सीक्वेंस में पढ़ रहे हैं ना, सबसे पहले हम लोगों ने हाइपोथैलेमस पढ़ा था, ठीक है, फिर एपीथैलेमस पढ़ा था, क्योंकि देखिए हाइपोथैलेमस तो मास्टर ऑफ मास्टर ग्लैंड है, लेकिन सबसे पहली जो ग्लैंड है, सबसे ऊपर जो ग्लैंड है वो है ईपीथैलेमस, सॉरी ईपीफाइसिस। ईपीफाइसिस का मतलब pineal gland. So pineal gland के बारे में मैंने आपको पढ़ा था, पिछले लेक्चर को ध्यान से देखिएगा, सारे फंक्शन मैंने आपको बताया था। पिगमेंटेशन में twenty four hours we can say diurnal rhythm, okay, sleep wake cycle को प्रमोट करने वाला जो hormone है वो पीनियल ग्लैंड है। पिगमेंटेशन, क्योंकि ये एक पीनियल ग्लैंड का जो hormone है मेलाटोनिन, वो इनहिबिटर है, आ, या आ, हमने आपको क्या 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 बताया था, एमएसएच का, एमएसएच का इनहिबिटर है, मेलानोसाइट स्टिमुलेटिंग hormone. अगर मेलाटोनिन मेलाटोनिन ज़्यादा सिक्रीट होगा तो मेलानिन पिगमेंट का सिंथेसिस कम होगा, क्योंकि एमएसएच को वो इनहिबिट किए रहेगा। ये सारे एग्जाम्पल मैंने पिछले लेक्चर में आपको बताया था, ठीक है। अभी अब हम लोग जो अगला ग्लैंड है वो पढ़ने जा रहे हैं, that is the that is the thymus gland. तो हमने पहले हाइपोथैलेमस पढ़ा, पिट्यूटरी पढ़ा, पीनियल पढ़ा, ठीक है ना, Thyroid gland पढ़ा और पैराथायराइड। अब हम लोग thymus gland को पढ़ेंगे। Thymus gland, चलिए देखिए thymus gland कहाँ होती है। एक्चुअली ये मेडिस्टाइनल कैविटी में होती है, लंग्स के बीच में, स्टर्नम के पीछे। मेरी बात ध्यान सुनना, स्टर्नम जो आपकी चेस्ट बोन है या ब्रेस्ट बोन है, ठीक है ना, और जो एओर्टा है ना उसके वेंट्रल साइड में हार्ट, भाई लंग्स के बीच में हार्ट भी है ना, लंग्स के बीच में क्या है, हार्ट है, मेडिस उसमें आपके वो जो मैंने बताया था कौन से लंग्स में जो कैविटी होती है, ठीक है, लंग्स में एक डिप्रेशन होता है वहाँ पे लेफ्ट लंग में, और जो लंग्स के बीच की कैविटी को हम लोग क्या कहते हैं, लंग्स के बीच की कैविटी को हम लोग कहते हैं मेडिस्टाइनल कैविटी या मेडिस्टाइनम, और लेफ्ट लंग में जो डिप्रेशन है उसको हम कार्डियक नॉच कहते हैं, उसी में हमारा हार्ट फिट होता है, ठीक है, और उसका मतलब two third portion left side में होता है हार्ट का। तो इसी तरीके से दोनों लंग्स के बीच में thymus gland होती है। हार्ट के वी कैन से जो हमारी स्टर्नम है उसके वेंट्रल साइड में, उसके उसके वेंट्रल सॉरी स्टर्नम के बिहाइंड होती है, पीछे होती है। और जो ओर्टा है, हमारी जो एओर्टा है, सबसे बड़ी आर्टरी, उसके जस्ट वेंट्रल साइड में होती है। ठीक है, तो देखिए जो thymus gland है, thymus gland एक hormone सिक्रीट करता है जिसको हम कहते हैं थाइमोसिन। ठीक है, ये एक प्रोटीनिशियस hormone है जिसको हम क्या कहते हैं, थाइमोसिन। ठीक है, जो thymus gland है ना, इनमें दो तरीके के, अब हम लोग एक चीज़ देखेंगे, पहले थाइमोसिन hormone को छोड़ दीजिए। अगर इस ग्लैंड का आप सेक्शन कट करते हैं तो यहाँ पे आपको थाई थाई कुछ जैसे ये कुछ इस तरीके से फॉलिकल्स दिखेंगे, ओके, फॉलिकल्स दिखेंगे, और इस फॉलिकल्स में जो थाइमिक सेल्स होते हैं वो hormone सिक्रेट करते हैं जिसको हम कहते हैं थाइमोसिन। और फॉलिकल्स के बीच बीच में क्या होती हैं, कुछ सेल्स प्रेजेंट होती हैं जिनको हम कहते हैं थाइमिक कार्पसल्स या हेजल्स कार्पसल्स। क्या कहते हैं, हेसल्स कार्पसल्स। हेसल्स कार्पसल्स क्या करते हैं, ये फैगोसाइटिक सेल्स हैं। क्या है, फैगोसाइटिक सेल्स हैं, phagocytic cells of the thymus gland. अब मैं thymus gland के बारे में दो तीन चीज़ें आपको ये बता दूं कि ये हमारी आ, क्या है, लिम्फॉइड आर्गन है। क्या है, लिम्फॉइड आर्गन। अब आप एक बात बताओ, आपने कभी नाम सुना होगा बी लिम्फोसाइट्स और टी लिम्फोसाइट्स का? तो बी लिम्फोसाइट्स क्या देखिए हमारी बॉडी में दो तरीके के लिम्फॉइड आर्गन होते हैं, एक होता है प्राइमरी लिम्फॉइड आर्गन और दूसरा क्या होता है, secondary lymphoid organ. Primary lymphoid organs वो होते हैं जहाँ पे, मेरी बात को ध्यान से सुनना है, जहाँ पे लिम्फोसाइट्स की ओरिजिन और मैच्योरेशन होता है, ठीक है। और सेकेंडरी लिम्फॉइड आर्गन्स वो होते हैं जहाँ पे लिम्फोसाइट्स का एंड या we can say जो जो एंटीजेंस है उनसे रिएक्शन होता है, ठीक है। जो भी एंटीजेंस होते हैं उनसे क्या होता है, रिएक्शन होता है। तो जो प्राइमरी लिम्फोसाइट्स होते हैं वो माइक्रो इन्वायरमेंट प्रोवाइड करते हैं लिम्फोसाइट्स के लिए, और जो सेकेंडरी लिम्फॉइड है वो मैक्रो इन्वायरमेंट। ये हम लोग जब इम्यून सिस्टम पढ़ेंगे तो वहाँ पे मैं आपको अच्छे से समझाऊंगी। तो प्राइमरी लिम्फॉइड ऑर्गन में दो होते हैं, एक होता है बोन मैरो और दूसरा होता है थाइमस, ठीक है। बोन मैरो और दूसरा क्या होता है, थाइमस। अब देखिए बात को अच्छे से समझना है। सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन क्या होते हैं? सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन, जैसे आपने स्प्लीन देखा है, सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन है, lymph nodes secondary lymphoid organ है, पेयर्स पैचेस, माल्ट पढ़ाया था मैंने डाइजेशन में, mucosa associated lymphoid tissue, 50% of total lymphoid organ जितने भी होते हैं उसका 50% होता है माल्ट। जो इंटेस्टाइन के म्यूकोसा में होता है उसको हम माल्ट कहते हैं। जो रेस्पिरेटरी सिस्टम, माल्ट मतलब म्यूकोजा एसोसिएटेड लिम्फॉइड टिश्यू, ठीक है ना। और जो रेस्पिरेटरी सिस्टम में होता है उसको हम बाल्ट कहते हैं, ब्रोंकियल एसोसिएटेड लिम्फॉइड टिश्यू या गाल्ट कहते हैं। जो गट में, पूरे गट में होता है उसको हम गाल्ट कहते हैं, गट एसोसिएटेड लिम्फॉइड टिश्यू।
तो इस तरीके से तो सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन में स्प्लीन हो गया, लिम्फ नोड हो गया और ये सब हो गए, क्या कहते हैं जो अभी मैंने बताया माल्ट बाल्ट गाल्ट, ये सारी चीज़ें। ओके, इसी तरीके से जो प्राइमरी लिम्फॉइड ऑर्गन है वो क्या करते हैं, वहाँ पे मेरी बात ध्यान सुनना है, लिम्फोसाइट्स की ओरिजिन और मैच्योरेशन होता है। अब एक चीज़ आपको ये समझना है कि बोन मैरो, बोन मैरो में क्या होता है, दोनों लिम्फोसाइट की ओरिजिन होती है, बी एंड टी दोनों की ओरिजिन होती है, प्लस, प्लस बी का मैच्योरेशन भी यही होता है, बी लिम्फोसाइट्स का मैच्योरेशन भी है। तो बोन मैरो एक काफ़ी, वी कैन से कि ये बड़ा इंपॉर्टेंट रोल, अ, इसका है, क्योंकि दोनों लिम्फोसाइट्स की ओरिजिन यही होती है, प्लस बी लिम्फोसाइट का मैच्योरेशन भी यही होता है। आपको पता है बी लिम्फोसाइट से ही एंटीबॉडीज सिक्रीट होते हैं, ठीक है। लेकिन जो थाइमस है, थाइमस में टी लिम्फोसाइट की का मैच्योरेशन होता है, टी लिम्फोसाइट का मैच्योरेशन थाइमस में होता है। तो थाइमस क्या करते हैं, थाइमस को हम लोग कहते हैं टी लिम्फोसाइट्स का training centre, school of the T lymphocytes या training centre of the T lymphocyte is the thymus gland, because thymus gland provides the site for the maturation of the T lymphocyte. तो बात समझ में आ चुकी है आपको, ये दो चीज़ तो आपको समझ में आना ही चाहिए कि ओरिजिन और मैच्योरेशन कहाँ होता है। बाकी जो इनका एंटीजेनिक रिएक्शंस होता है, एंटीजन के साथ इनका रिएक्शंस होता है लिम्फोसाइट्स का, वो होता है आपके सेकेंडरी लिम्फोसाइट्स में। तो primary lymphocytes are basically two, that is also called as central lymphocytes, lymphoid organ. Primary lymphoid organ को हम सेंट्रल लिम्फॉइड ऑर्गन भी कहते हैं, सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन को हम लोग पेरिफेरल लिम्फॉइड ऑर्गन भी कहते हैं। जब हम लोग, अ, इम्यून सिस्टम पढ़ेंगे तो वहाँ पे इसको बहुत अच्छे से समझेंगे। तो इस तरीके से thymus gland के ब-, दो तीन इंपॉर्टेंट फंक्शन ने आपको बता दिए। मतलब ये क्या करते हैं, टी लिम्फोसाइट्स के मैच्योरेशन में रोल प्रोवाइड करते हैं। इसके साथ साथ टी लिम्फोसाइट से रिलेटेड हमारी कौन सी इम्यूनिटी है, टी लिम्फोसाइट से जैसे ये बी हो, ये हो गया, टी हो गया और ये बी हो गया। टी लिम्फोसाइट से रिलेटेड हमारी कौन सी इम्यूनिटी है, सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी, ठीक है ना, सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी मतलब ये सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी में भी रोल प्रोवाइड, प्ले करते हैं। इसके अलावा थाइम जो, जो टी लिम्फोसाइट्स हैं या we can say thymus gland है, वो ह्यूमोरल इम्यूनिटी को भी क्या करते हैं, ये बी लिम्फोसाइट्स को, को के, आ, वी कैन से इसको भी स्टिमुलेट करते हैं, ठीक है ना। बी लिम्फोसाइट्स के, के मैच्योरेशन को भी प्रमोट करते हैं। मतलब बी लिम्फोसाइट्स का मैच्योरेशन यहाँ होता नहीं है, लेकिन ये बी लिम्फोसाइट्स के मैच्योरेशन और डेवलपमेंट में भी रोल प्ले करते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, ये ह्यूमोरल इम्यूनिटी को भी प्रमोट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ ये बेसिकली आपको ध्यान देना है कि ये जो आ, दो तरीके की इम्यूनिटी है, टी लिम्फोसाइट से एसोसिएटेड कौन है, सेल मीडिएटेड या सेलुलर इम्यूनिटी, और बी लिम्फोसाइट से ह्यूमोरल। तो ये सारे फंक्शन आपको पता चल चुके हैं। ट्रेनिंग सेंटर, ट्रेनिंग स्कूल कहते हैं इसको हम, किसका, टी लिम्फोसाइट्स का। तो अगर देखिए, और एक सबसे ख़ास बात यह है कि एज जैसे जैसे बढ़ती जाती है ये ग्लैंड भी डीजनरेट हो जाती है। क्या हो जाती है, डीजनरेट हो जाती है। जैसे मैंने पीनियल ग्लैंड बताया था बच्चों कि जो पीनियल ग्लैंड होती है वो 14 इयर्स के बाद डिजनरेट होना शुरू होती है। तो पीनियल ग्लैंड, और पीनियल ग्लैंड से जो मैंने बताया था आपको कि पीनियल ग्लैंड से जो hormone सिक्रेट होता है मेलाटोनिन, वो जी एन आर एच का इनहिबिटर होता है। वो जी एन आर एच को मतलब सॉरी जी एन एच मतलब गोनेडोट्रोपिक hormone को इनहिबिट किए रहता है, ठीक है। तो एफ एस एच और एल एच अपना फंक्शन परफॉर्म नहीं कर पाते हैं, तो इसलिए प्यूबर्टी नहीं आ पाती है। लेकिन जैसे जैसे पीनियल ग्लैंड चौदह साल के बाद डिजनरेट होने लगता है तो जी एन एच फ्री हो जाता है और फिर फॉलिकल स्टिमुलेटिंग hormone फॉलिकल्स को प्रमोट करना शुरू कर देते हैं, एल एच अपना फंक्शन करना शुरू कर देता है। हमने एफ एस एच और एल एच का फंक्शन आपको बताया ही है, तब प्यूबर्टी आना शुरू होती है, ठीक है ना। तो यही रीज़न है कि प्यूबर्टी फोर्टीन इयर्स के बाद ही आती है या थर्टीन फोर्टीन इयर्स के बाद ही आती है। तो पीनियल ग्लैंड डिजनरेट होती है। इसके साथ साथ thymus gland भी जैसे जैसे एज बढ़ती जाती है वो डिजनरेट हो जाती है, इसलिए जो ओल्ड पर्सन होते हैं वहाँ पे thymus gland पूरी तरह से डिजनरेट हो जाती है। ओल्ड एजेस में इम्यूनिटी काफ़ी कमज़ोर हो जाती है due to the degeneration of thymus gland. So I hope कि आप इसको बहुत अच्छे से समझ चुके होंगे। तो this is all about the thymus gland. Now come to the another endocrine gland, that is the, अब हम लोग पैनक्रियाज के बारे में पढ़ लेते हैं। हम लोग सीक्वेंस में पढ़ रहे हैं ना, हम लोग सीक्वेंस में पढ़ रहे हैं जैसे जैसे ग्लैंड का अरेंजमेंट है। तो let us start pancreas, ठीक है। पैनक्रियाज हमारी कहाँ है ये तो आपको बहुत अच्छे से पता है, हमने डाइजेशन आपको पढ़ाया हुआ है। पैनक्रियाज एक कंपोजिट ग्लैंड है, मिक्स्ड ग्लैंड है, क्योंकि इसका फंक्शन क्या है, एक्सोक्राइन और एंडोक्राइन दोनों पार्ट हैं इसमें। हमने अभी स्टार्टिंग में ही इसको आपको बताया था कि जो इसका एक्सोक्राइन पार्ट है उसको हम पैनक्रियाटिक एसिनाई कहते हैं, और जो इसका एंडोक्राइन पार्ट है उसको हम आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस कहते हैं। One to two millions of island islets of Langerhans, याद रखना one to two millions of islets of Langerhans होता है, ठीक है ना, एक पैनक्रियाज मतलब एक ह्यूमन बॉडी में। और ये one to two millions of islets of Langerhans है। जो पैनक्रियाटिक टिश्यू का टोटल, जो पैनक्रियाटिक टिश्यू हमारा पैनक्रियाटिक टिश्यू है उसका वन टू टू परसेंट होता है केवल। तो आप समझ सकते हो कि जो पैनक्रियाज में एंडोक्राइन पार्ट है केवल एक से दो परसेंट ही है, एक से दो परसेंट है और वो भी one to two millions of islets of Langerhans है। तो आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस क्या है, इसका एंडोक्राइन पार्ट है, ये हमने पढ़ा था अभी स्टार्टिंग में ही कि कौन एक्सोक्राइन पार्ट है कौन एंडोक्राइन पार्ट है। तो ये दो पॉइंट आपको याद रखना होगा, one to two millions of islets of Langerhans, जिसमें जो पैनक्रियाटिक टिश्यू का वन टू टू परसेंट होता है ह्यूमंस में। अब हम लोग इसके, अ, hormone के बारे में भी हमने शायद थोड़ा बहुत डिस्कस किया था। जो pancreatic hormones हैं वो बेसिकली, अ, प्रोटीनिशियस hormones होते हैं। There are four types of cells. जो आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस है उसमें चार तरीके की सेल्स होती हैं, अल्फा सेल्स, ठीक है, बीटा सेल्स, ओके, ध्यान समझना है, delta cells and PP cells, ठीक है, या एफ सेल्स इसको कहते हैं, क्या कहते हैं, F cells, sorry F cells या फिर गामा सेल्स भी इसको कहते हैं। ओके, अब ध्या-, ध्यान देना है आपको, यही बेसिकली दो पढ़ना है आपको, बस दो पढ़ना है, क्योंकि ये जो है ना ये सोमैटोस्टैटिन सिक्रेट करता है। क्या सिक्रेट करता है, सोमैटोस्टैटिन, और ये सिक्रेट करता है पैनक्रियाटिक पॉलीपेप्टाइड्स, जिसका फंक्शन तो आज भी अच्छे से समझ में नहीं आया, तो हम इसके फंक्शन को रहने देते हैं, ज़रूरत भी नहीं है, ठीक है। जो अल्फा सेल्स है ये glucagon सिक्रेट करता है, क्या सिक्रेट करता है, glucagon. और जो बीटा सेल्स हैं ये सिक्रेट करते हैं, ये सिक्रेट करते हैं आपके insulin को। Okay, so beta cells secrete insulin and अब और ये सोमैटोस्टैटिन क्या करता है, इन दोनों की एक्टिविटी को कंट्रोल करता है, वी कैन से रेगुलेट करता है, इन दोनों की एक्टिविटी को रेगुलेट करता है। अब आप एक चीज़ समझना, अब हम लोग glucagon और insulin को समझ, आपको तो इतना तो पता होगा कि किसी डायबिटीज़ पेशेंट को insulin का इंजेक्शन दिया जाता है। insulin करता क्या है, मतलब डायबिटीज़ वाले पेशेंट में होता क्या है, उसका ब्लड ग्लूकोज लेवल बढ़ जाता है। जो ब्लड ग्लूकोज लेवल बढ़ता है, हालाँकि ब्लड ग्लूकोज लेवल होता क्या है पहले हम लोग ये समझ लेते हैं। देखिए नॉर्मल, नॉर्मल पर्सन में 100 मिलीग्राम ऑफ ग्लूकोज पर 100 एम एल ऑफ ब्लड ये होता है, ठीक है। इसको आप अच्छे से समझना है, ओके। अब ये थोड़ा वेरी करता रहता है, ये वेरी करता रहता है यहाँ से। अब ये 150 तक इसको नॉर्मल माना जाता है, 150 से लेके, अ, वी कैन से 160 या 70 तक नॉर्मल। 170 से ज़्यादा अगर होता है, 170 से ज़्यादा होता है तब वो थोड़ा सा क्रिटिकल कंडीशन में आने लगता है। तो इसको मैं रब करती हूँ, आप ये समझिए कि डायबिटीज़ पेशेंट में क्या होता है, ग्लूकोज का लेवल बढ़ जाता है, ब्लड ग्लूकोज लेवल। तो उस ब्लड ग्लूकोज बढ़े हुए लेवल को insulin देके कम किया जाता है। तो insulin क्या हुआ, हाइपरग्लाइसीमिक फैक्टर है कि हाइपोग्लाइसीमिक।
जो ग्लूकोज के लेवल को कम कर रहा है, दैट मीन्स कि वो हाइपोग्लाइसीमिक फैक्टर है। ये क्या है? हाइपोग्लाइसीमिक फैक्टर, ग्लाइसीमिक फैक्टर। बहुत अच्छे से समझना है इसको, हाइपोग्लाइसीमिक फैक्टर, क्योंकि ये ब्लड ग्लूकोज लेवल को कम <clears throat> कर रहा है। जबकि glucagon क्या है? अगर ब्लड ग्लूकोज लेवल कम है, कम है मतलब नॉर्मल से कम है। देखिए ये ब्लड ग्लूकोज लेवल को कम मतलब क्या है? बढ़े हुए ग्लूकोज को नॉर्मल पे लेके आता है। बढ़ा, अगर ग्लूकोज लेवल बढ़ा हुआ है तो उसको नॉर्मल करता है। कम मतलब उस जो नॉर्मल है उससे कम नहीं, कम मतलब बढ़े हुए लेवल को नॉर्मल पे लेके आता है, और ये घटे हुए लेवल को नॉर्मल पे लेके आता है, ठीक है। मतलब ये ब्लड ग्लूकोज लेवल को आ, क्या करता है, इंक्रीज करता है। दैट मीन्स कि this is the hyperglycemic factor. क्या है ये? Hyperglycaemic factor. बात समझ में आ रही है? इसको अच्छे से समझना है आपको, ओके। अब आप ध्यान दीजिए ये क्या करता है, insulin ब्लड ग्लूकोज लेवल को कैसे कम कर सकता है। अब एक चीज़ इसको हम लोग एक एक करके हम लोग समझेंगे। अच्छा ये देखिए, ये ब्लड ग्लू जो जो घट ग्लूकोज लेवल घटा हुआ है उसको कैसे बढ़ा सकता है। तो ये क्या करवाएगा, ये करवाएगा ग्लूकोज, जहाँ जहाँ ग्लूकोज बन सकता है, ठीक है ना। ग्लूकोज कैसे बनेगा बताइए, ग्लूकोनियोजेनेसिस करवाएगा। ग्लूकोनियोजेनेसिस पढ़ा पढ़ा है आप लोगों ने कि नॉन किसी नॉन कार्बोहाइड्रेट से ग्लूकोज का फॉर्मेशन या कार्बोहाइड्रेट का फॉर्मेशन क्या कहलाता है, ग्लूकोनियोजेनेसिस। तो इसने क्या करवाया, ग्लूकोनियोजेनेसिस करवाया, ठीक है ना, ये करवाया, ठीक है। इसके अलावा इसने क्या करवाया, इसने ग्लाइकोजिनोलाइसिस करवाया। ग्लाइकोजिनोलाइसिस का मतलब ग्लाइकोजन को तोड़ के ग्लूकोज में बनाना, मतलब ग्लूकोज जहाँ ब्लड ग्लूकोज लेवल कम है उसको बढ़ाने के लिए क्या क्या कर सकता है, ठीक है ना, जहाँ जहाँ ग्लूकोज बन सकता है, तो ग्लाइकोजिनोलाइसिस करवाया, ग्लूकोनियोजेनेसिस करवाया। लेकिन इसने इनहिबिट किया, इनहिबिट किया ग्लाइकोजेनेसिस को, ग्लाइकोजेनेसिस को इसने इनहिबिट किया। ग्लाइकोजेनेसिस का मतलब ग्लाइकोजन का बनना, ग्लाइकोजन का बनना मतलब ग्लाइकोजन, ग्लूकोज से ग्लाइकोजन बनना, इसने ग्लाइकोजेनेसिस को क्या किया, इनहिबिट। भाई ग्लूकोज तो, तो हमें चाहिए, तो ग्लूकोज से ग्लाइकोजन बन जाएगा तो ग्लूकोज वैसे भी कम हो जाएगा, तो इसने ग्लाइकोजेनेसिस को इनहिबिट। बाकी इसका जस्ट उल्टा इसने किया, किसने, इसने ग्लूकोनियोजेनेसिस को खत्म करवा दिया, ठीक है, क्योंकि ब्लड ग्लूकोज लेवल बढ़ा हुआ है, ठीक है ना, तो ग्लूकोज बनाने की ज़रूरत नहीं है, कैसे भी ग्लूकोज बनने वाली प्रोसेस को आ, कम करना है, रोकना है। और इसने ग्लाइकोजेनेसिस को भी, ग्लाइकोजिनोलाइसिस को भी क्या किया, इनहिबिट किया, लेकिन इसने ग्लाइकोजेनेसिस को प्रमोट किया। इसने क्या किया, ग्लाइकोजेनेसिस को प्रमोट किया ताकि ग्लूकोज से ग्लाइकोजन बनने वाली प्रोसेस होती रहे, जिससे ग्लूकोज अल्टीमेटली कम होता रहे। ये तीन चीज़ तो यहाँ तक आपको समझ में आ गई है।
अब एक चीज़ आपको एक चीज़ बहुत अच्छे से समझना है, इन दोनों का टारगेट कौन है, इन दोनों का टारगेट कौन है। देखिए आपकी बॉडी में, ठीक है, इसका टारगेट, इसका टारगेट है हिपैटोसाइट्स, लीवर सेल्स, ठीक है, इसका टारगेट है हिपैटोसाइट्स और इसका टारगेट है, insulin का टारगेट है, मेरी बात को बहुत अच्छे से समझना है। देखिए ग्लाइकोजिनेसिस, insulin का जो टारगेट है वो एडिपोसाइट्स और हिपैटोसाइट्स दोनों है, ये आपको बहुत अच्छे से समझना है, एडिपोसाइट्स और हिपैटोसाइट्स दोनों है, ठीक है। तो ये भी आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। एडिपोसाइट्स मतलब एडिपोज टिश्यू, ठीक है, और ये क्या है, हिपैटोसाइट्स। चलिए एक और सबसे इंपॉर्टेंट बात को हम लोग यहाँ पे कंसीडर करने जा रहे हैं, वो सबसे इंपॉर्टेंट बात ये है कि ये क्या करता है, क्योंकि देखिए इसको ब्लड ग्लूकोज लेवल को घटाना है, ठीक है, कैसे भी ब्लड, सॉरी, इसको ब्लड ग्लूकोज लेवल को बढ़ाना है, कैसे भी ब्लड में ग्लूकोज का लेवल बढ़े, क्योंकि पहले से घटा हुआ है, ठीक है ना। तो अगर ब्लड ग्लूकोज लेवल को बढ़ाना है, इसको नॉर्मल पे लेके आना है, तो ये सेलुलर अपटेक ऑफ ग्लूकोज को क्या करेगा, इनहिबिट करेगा। मतलब ये चाहेगा कि जो, जो सेल्स हैं वो ग्लूकोज का अपटेक ना करें, ताकि जो ग्लूकोज है वो ब्लड में बना रहे। तो ये क्या करेगा बताइए, inhibit the uptake of glucose from, या we can say inhibit the uptake of cellular glucose, we can say ये जो ग्लूकोज, तो ये पॉइंट आपको याद है। लेकिन ये क्या करेगा, इसको ये करना है, इसको तो ये करना है कि भाई ब्लड में ग्लूकोज लेवल को कैसे भी घटाना है, घटाना है ना, तो ग्लूकोज को भेजो कहीं पे। तो ये क्या करेगा, ये increase actually promotes the uptake of glucose from the cells, ताकि ये सेल्स ज़्यादा से ज़्यादा ग्लूकोज। सारी प्रोसेस को मैंने एक एक जगह बता दिया है, वो आपको अच्छे से बेसिक डिफरेंस ये पहले ये कौन हाइपरग्लाइसीमिक है, कौन हाइपोग्लाइसीमिक है, ठीक है, ये तीन डिफरेंसेस इसके बाद के पता होने चाहिए, दोनों के टारगेट सेल्स पता होने चाहिए, ठीक है ना। और सबसे अंतिम कौन अपटेक को बढ़ाएगा और कौन अपटेक को घटाएगा। अब आपको पता ही है कि जिसको ग्लूकोज में ब्लड ग्लूकोज को बढ़ाना है, जिसको ग्लूकोज को बढ़ाना है वो सेलुलर अपटेक ऑफ ग्लूकोज को कम करेगा, और जिसको ग्लूकोज को घटाना है वो सेलुलर अपटेक ऑफ ग्लूकोज को बढ़ाएगा। बात समझ में आ चुकी है। अब आप बताइए कि एक चीज़ आप, आप देखते हो कि insulin की कमी से, insulin की कमी से क्या हो जाता है, डायबिटीज़, हाइपर, हाइपरग्लाइसीमिक है ना, हाइपरग्लाइसीमिक अगर हो गया, हाइपरग्लाइसीमिया अगर हो गया तो क्या हो जाता है, डायबिटीज़ मिलाइटस, ठीक है, डायबिटीज़ मिलाइटस।
अब आपको पता है कि डायबिटीज़ इंसिपिडस मैंने आपको पढ़ाया था, जो एडीएच की डिफिशियंसी से होता है, क्योंकि ADH adenosine sorry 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 anti diuretic hormone, anti diuretic hormone जो डाईयूरेसिस होने से रोकता है, पढ़ाया है मैंने आपको। तो insulin क्या करता है, insulin की अगर कमी हो गई, ठीक है, insulin की डिफिशियंसी हो गई तो ब्लड ग्लूकोज लेवल काफ़ी कम हो जाएगा। और होगा क्या, होगा क्या, वहाँ पे काफ़ी चीज़ें डायबिटीज़ मेलाइटस में काफ़ी चीज़ें होने लगती हैं। पहली चीज़ वो ग्लूकोज यूरिन में पास होने लगता है, ठीक है, यूरिन का कंसंट्रेशन बढ़ जाता है, अमाउंट बढ़ जाता है। जब ग्लूकोज यूरिन में पास होगा तो कीटोन बॉडीज़ का फॉर्मेशन होने लग जाता है, ठीक है। इसके अलावा क्या होगा, पॉलीफेजिया। अब अब देखिए ग्लूकोज का लॉस हो रहा है तो पॉलीफेजिया, काफ़ी प्यास लगेगी, पॉलीडिप्सिया, ठीक है, और आ, और एक और क्या है, दैट इज़ द पॉलीयूरिया. तो ये थ्री पी, थ्री पी को इंडिकेट करता है। पॉलीफेजिया, देखिए पॉली अगर ग्लूकोज ज़्यादा पॉलीयूरिया होने लगा, ठीक है, पॉलीयूरिया, तो पॉलीफेजिया और पॉलीडिप्सिया अपने आप होने लग जाएंगे। पॉलीफेजिया और पॉलीडिप्सिया, पॉलीफेजिया का मतलब भूख ज़्यादा लगेगी, पॉलीडिप्सिया का मतलब प्यास ज़्यादा लगेगी, पॉलीयूरिया आपको पता ही है। तो ग्लूकोज का लेवल काफ़ी क्या होता है, बढ़ जाता है, तो वो यूरिन में पास होने लगता है। बात समझ में आ गई। अब डायबिटीज़ भी कई तरीके के होते हैं, एक होता है डायबिटीज़ वन और एक होता है डायबिटीज़ टू, ठीक है। डायबिटीज़ वन जो है ना, वो type one, type type one diabetes जो होता है वो ऑटो इम्यून डिसऑर्डर होता है। बस मैं इतना आपको बता दे रही हूँ, आप समझ लीजिए। दो तरीके के डायबिटीज़ होते हैं, टाइप वन और टाइप टू। जो टाइप वन है वो ऑटो इम्यून डिसऑर्डर होता है। ऑटो इम्यून डिसऑर्डर का मतलब ये होता है बच्चों, बहुत ध्यान से समझना है आपको, इसमें जो बीटा सेल्स होते हैं, बीटा सेल्स के अगेंस्ट क्या होने लगते हैं, या वी कैन से सॉरी, जो बीटा सेल्स के रिसेप्टर हैं। अब मुझे एक बात बताओ कि बीटा सेल्स के रिसेप्टर कहाँ पे होंगे? जो बीटा सेल्स क्या सिक्रेट करा है, insulin, है ना। Insulin के रिसेप्टर कहाँ कहाँ होंगे? Insulin के जो रिसेप्टर हैं वो एडिपोसाइट्स पे होंगे और हेपेटोसाइट्स पे होंगे, क्योंकि इनके टारगेट सेल हैं। तो इनके रिसेप्टर्स के अगेंस्ट एंटीबॉडी बनना शुरू हो जाता है। हमने आपको बताया कि ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स में किसी पर्टिकुलर चीज़ के अगेंस्ट एंटीबॉडी बनने लग जाएगा और वो उसको डिस्ट्रॉय करने लगा। ऑटो इम्यून का मतलब आपकी ही इम्यूनिटी आपकी ही बॉडी के सेल्स को डिस्ट्रॉय करने लग जाती है। There is no contribution of any foreign particle, कोई फॉरेन पार्टिकल नहीं आता इसको कंट्रीब्यूट करने के लिए, आपकी ही बॉडी में सारा संग्राम चल रहा है, ठीक है ना। तो ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स का मतलब ये है कि आपकी ही इम्यूनिटी, आपकी ही इम्यूनिटी आपकी ही बॉडी के सेल्स को डिस्ट्रॉय करने डिस्ट्रॉय करने लग जाती है, या वी कैन से कि आपकी बॉडी का कोई ऐसा पार्ट है जो आपकी इम्यूनिटी को कमज़ोर करने लग जाता है।
ठीक है, तो insulin के रिसेप्टर्स के अगेंस्ट एंटीबॉडी बनने लगता है, तो रिसेप्टर वो तो नॉन फंक्शनल हो जाता है। तो फिर क्या होता है, तो फिर जो है इसका इसका कंसंट्रेशन insulin का मतलब ये वर्क नहीं कर पाता है। बात समझ में आ रही है? तो ये ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है जो कि जो कि जो कि जेनेटिक होता है। ऑटो इम्यून डिसऑर्डर जो कि कैसा होता है, जेनेटिक होता है, और ये जुवेनाइल होता है। क्योंकि देखिए डायबिटीज़ कहते हैं ना जो ओल्ड पर्सन होते हैं या फिर एज एज रिलेटेड प्रॉब्लम है, लेकिन नहीं, जो ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है वो जुवेनाइल डिसऑर्डर डायबिटीज़ भी कहा जाता है, क्योंकि वो एज से पहले हो जाता है, काफ़ी कम, काफ़ी वी कैन से कि एज से पहले ही ये होने लगता है, जेनेटिक होता है ये ऑटो इम्यून डिसऑर्डर। लेकिन जो टाइप टू डिसऑर्डर है, टाइप टू डायबिटीज़ है, वो एज रिलेटेड प्रॉब्लम है, वो लाइफस्टाइल पे डिपेंड करती है, ठीक है ना। वहाँ पे insulin ही कम सिक्रेट होता है, बीटा सेल्स ही नॉर्मल नहीं होते हैं, बीटा सेल इस, इसमें बीटा सेल, इसके रिसेप्टर नॉर्मल नहीं होते, इसके रिसेप्टर के अगेंस्ट एंटीबॉडी बनता है टाइप वन में। और टाइप टू डायबिटीज़ जो एज रिलेटेड होती है, ठीक है ना, जो ऑटो इम्यून नहीं है, उसमें वो लाइफ स्टाइल रिलेटेड होती है, उसमें बीटा सेल्स ही नॉन फंक्शनल हो जाते हैं और insulin ही कम सिक्रेट होता है। तो this is all about the we can say pancreas. Okay, now let me check the time. तो यहाँ तक आई थिंक आपको समझ में आ चुका होगा। तो अब हम लोग क्या पढ़ेंगे, हम लोग पढ़ेंगे एड्रीनल ग्लैंड्स के बारे में। ओके, तो एड्रीनल ग्लैंड्स के बाद क्या है, हाँ आपका ये आ जाएगा जो गोनेड्स वगैरह आ जाएंगे, और उसके बाद ठीक है। तो एक्चुअली आज के लेक्चर में मैं बस इतना बंद करती हूँ। अगले लेक्चर में हम लोग पूरे इस टॉपिक को कवर कर लेंगे, जिसमें आपका एड्रिनल ग्लैंड का hormone पढ़ेंगे हम लोग, उसके बाद गोनेड्स के hormone पढ़ेंगे, ठीक है। फिर जो आपके हार्ट और किडनी और जो ये सब ये तो हम लोग पढ़ ही चुके हैं। हार्ट से रिलेटेड जो hormone है ए एन एफ, मैं बता दे रही हूँ, हम लोगों ने एक्सक्रीटरी सिस्टम में पढ़ा था, एट्री नेट्री यूरेटिक यूरेटिक फैक्टर, आपको पता है ये ब्लड प्रेशर पे इसका क्या इफेक्ट होता है, ठीक है। हम लोगों ने जब रेनिन एंजियोटेंसिन पाथवे पढ़ा था तो इसको मैं, मैं फिर से डिस्कस कर दूंगी। फिर उसके बाद जो किडनी के जेजी सेल से एरिथ्रोपोइटिक एरिथ्रोपोइटिन सिक्रेट होता है जो आरबीसी के मैच्योरेशन में, इसी तरीके से कुछ जीआई ट्रैक्ट से जो hormone रिलीज होते हैं, कोलेसिस्टोकाइनिन हो गया, सिक्रेटिन हो गया, गैस्ट्रीन हो गया, ये भी हम लोग डिस्कस करेंगे। प्लेसेंटा से भी कुछ hormone रिलीज होते हैं, लेकिन हालांकि आपके देखिए हमारी बॉडी में, फीमेल बॉडी में, we can say not in in male body में तो नहीं बने जा रहा प्लेसेंटा, फीमेल बॉडी में दो टेम्पररी एंडोक्राइन ग्लैंड होते हैं, एक होता है कार्पस ल्यूटियम और दूसरा होता है प्लेसेंटा। ये हम लोग प्लेसेंटा, कार्पस ल्यूटियम, ये सब कुछ हम लोग पढ़ेंगे जब रिप्रोडक्टिव बायोलॉजी वहाँ पे डिस्कस करेंगे। ओके, तो अगले लेक्चर में हम लोग मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, जो उसका hormone का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है, उसको भी डिस्कस करेंगे। Thank you.